हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मनीषा कुकिंग किचन में। चलिए आज हम रिव्यू करते हैं wonderchef का cook with pride casserole set. आज हम इसको रिव्यू करने वाले हैं और सब कुछ मैं आपको इसके बारे में डिटेल के बारे में बताऊंगी और इसका कितना price है और इसकी quality कैसी है और इसका price के हिसाब से quality कैसा है। सभी चीज़ें मैं आपको क्लियर कर दूंगी। जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम आउटर पैकेजिंग में देखते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डिफरेंट कलर्स में भी अवेलेबल है, तो मैंने ये चूज़ कर लिया क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छा लगा एंड ये नॉर्मल भी था तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा, तो मैंने इसको चूज़ कर लिया। अब बात करते हैं कि इसके अंदर कितने सेट हैं, तो इसके अंदर टोटल तीन सेट हैं। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं हम, जो पहला सेट है वो हमारा 2.5 लीटर्स है, 24 सेंटीमीटर्स का। और जो दूसरा सेट है जो उससे थोड़ा सा छोटा है वो है 2.3 लीटर्स का, जो कि है 20 सेंटीमीटर का। इससे जो छोटा है उसका है 1.15 लीटर्स का, जो कि टोटल 16 सेंटीमीटर्स बड़ा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। अब बात करते हैं इसकी वारंटी के बारे में, तो इसकी वारंटी टोटल 2 इयर्स दे रखी है। तो चलिए अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इनके और भी प्रोडक्ट्स हैं जो कि आप विज़िट कर सकते हैं इनके ऑफिशियल वेबसाइट में भी। तो मैंने इसे अच्छे से खोल लिया है। तो हमारा फर्स्ट बॉक्स यहाँ पे है। तो हमारा इसके अंदर ये फर्स्ट बॉक्स है। चलिए इसको निकाल के देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा आइटम हमें दिया हुआ है। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। और ये देखिए इसके अंदर दिए हुए हैं, इसके इसके अंदर इसके ढक्कन दिए हुए हैं। तो एक ही के अंदर पैक करके हमें तीनों के ढक्कन एक ही साथ में इसके अंदर दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये छोटा, उससे थोड़ा सा बड़ा, उससे थोड़ा सा बड़ा है ये। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको अच्छे से। अब हमें नेक्स्ट बॉक्स में दिया हुआ है ये। तो पहले हमें इसके अंदर ये एक छोटी सी कढ़ाई दी हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और हमें इसके अंदर भी ये दिया हुआ है, ये देखिए, ये हमारे इसके ऊपर के जो ढक्कन में लगने वाले हैं। ये देखिए हम इसको यहाँ पे फिक्स करेंगे बाद में। अब इसके अंदर हमें एक और चीज़ मिली है, वो की है ग्लव्स। ये देख सकते हैं आप। चलिए इसको खोल के देखते हैं। तो ये देखिए ये छोटे से हमें ग्लव्स दे रखे हैं सिर्फ उंगलियों को पकड़ने के लिए, ताकि ये जल ना जाए, इसलिए हमको ये दे रखे हैं सेफ्टी के लिए। ये देख सकते हैं आप इधर, बहुत ही छोटे ही हैं और काफ़ी यूज़फुल यूज़फुल भी है मुझे लगता है ये। तो चलिए अब हम कढ़ाई देख लेते हैं यहाँ पे। तो आप देखिए कढ़ाई का कितना अच्छा लुक आया है यहाँ पे। अब बात करते हैं इसकी quality की, तो ये वज़न में तो काफ़ी हैवी लग रहा है, उठा उठाते वक्त इसको ये बहुत ही हैवी लग रहा है मुझे, आप यहाँ पे देख सकते हो।
और ये इसमें आप चाहे तो इसमें कोई भी सब्ज़ी बना सकते हैं तो काफ़ी अच्छा है ये। तो अब हम ये नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप। इसको भी ओपन करके देख लेते हैं कि ये कैसा है। तो ये देखिए, कुछ ऐसा सा इसका सेम डिज़ाइन ही है, आप देख सकते हैं आप। और इसकी quality भी उठाने में बहुत हैवी है ये। इसके अंदर चाहे तो हम सांभर वगैरह बना सकते हैं, सब्ज़ी वगैरह भी हम चाहे तो इसके अंदर बना सकते हैं। ये देखिए, जैसे इसका लुक कुछ ऐसा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं इससे बड़ी वाली कढ़ाई। ये है हमारा सबसे बड़ा, ये है हमारा सबसे बड़ी कढ़ाई इसके अंदर। तो इसको भी ओपन करके हम देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये कितना बड़ा है और ये मैं आपको एक बार अच्छे से दिखा देती हूँ यहाँ पे। ये देखिए, बैक से इसका लुक कुछ ऐसा है। तो जल्दी ये काले भी नहीं पड़ेंगे इतने। और हम चाहे तो इसके अंदर राइस वगैरह बना सकते हैं, चिकन भी बना सकते हैं। काफ़ी हैवी क्वांटिटी में हम इनको बना सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी है और इसकी quality के हिसाब से ये बहुत सही है। यहाँ पे देखिए, इसका जो वज़न है वो काफ़ी भी भारी भी है। तो ये देखिए, हमारे ये तीनों कढ़ाई यहाँ पे है। अब बात करते हैं इसकी price की। तो अब हम इसकी price की बात करते हैं तो इसकी जो एमआरपी है वो है सेवन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड। अगर आप ऑनलाइन में सर्च करते हैं, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट इनमें सर्च करते हैं तो आपको ये three thousand nine ninety nine rupees में मिल जाता है, वो भी बहुत सारे कलर ऑप्शंस में। अब हम बात करते हैं कि इन कढ़ाई को हम किस पे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इनको गैस में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको रेगुलर इस पे खाना बनाना है, आप इसको रेगुलर यूज़ पे लेके आए हों तो आप इसके अंदर फ्रीली इसके अंदर खाना बना सकते हैं। डेली कुकिंग यहाँ पे दिया हुआ है। अब नेक्स्ट हम इसको ओवन में भी रख सकते हैं। अगर आपको कुछ बेक करना है तो आप इसको ओवन में भी रख सकते हैं। नेक्स्ट हम इसको इंडक्शन में भी रख सकते हैं। इंडक्शन में भी ये काम करता है। मतलब ये कढ़ाई जो है वो सभी जगह पे अच्छे से काम कर लेती है। अगर आपको इसको डेली यूज़ के लिए यूज़ करना है तो ये अच्छे से यूज़ हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे गैस फ्रेंडली लिखा है, ओवन फ्रेंडली लिखा है और इंडक्शन फ्रेंडली भी लिखा है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसके ढक्कन, जो ऊपर हम ढक्कन के ऊपर जो लीड लगाएंगे ना, ये वही है। तो ये देखिए, ये कुछ हमें इस तरह ऊपर लगाने के लिए दिया हुआ है। आपको कुछ इसे स्क्रू की मदद से लगाना है। ये देखिए, अब बात करते हैं इसकी लीड की तो इसका लीड जो है वो कांच का है तो इसका जो है वो टूटने का डर भी रहता है तो इसको थोड़ा सा संभाल के हम रख सकते हैं। और यहाँ पे जो हमें होल दे रखा है वो हमें जो ये है, इसको हमें ऊपर ऐसे कुछ फिक्स करना है एंड उसके बाद में ये कुछ हमारा जो लीड है वो ऐसे दिखेगा। तो बाकी ये था इस प्रोडक्ट के बारे में हमारा रिव्यू। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो इस प्रोडक्ट को लेके बारे में तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। मैं आपके सारे कमेंट्स को रिप्लाई कर दूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ही एक, एक और न्यू रिव्यू और रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं। हमारे चैनल मंशास कुकिंग किचन को सब्सक्राइब करके ले लें और चैनल को सब्सक्राइब करके ले लें, वीडियो को लाइक करके ले लीजिए। तो चलिए friends, bye bye, thanks for watching.